नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजेश डी हजारे और आप सबका स्वागत है R D H sir YouTube channel पर। तो मैं आपको बता देना चाहूँगा कि आप जानते हैं नौ मार्च दो हज़ार बाईस से कोण होणार करोडपती में जिन्होंने भी तेईस फरवरी से लेकर आठ मार्च दो हज़ार बाईस तक रजिस्ट्रेशन वगैरह कर लिया है तो उनको पहले राउंड के I V R call आने चालू हो चुके हैं। और उसके बारे में कल ही मैंने एक विस्तार से पूरी चालीस मिनट की एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है। जिन्होंने भी वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। आप लोगों के दोस्तों सवाल भी आ रहे हैं कमेंट बॉक्स में और कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपकी समस्याएँ हैं तो आप ज़रूर सवाल कर सकते हो, आपका हक है सवाल करना और मैं कोशिश भी करूंगा आपके सवालों के उत्तर देने की। परंतु दोस्तों मेरा थोड़ा सा छोटा सा एक निवेदन है कि मैं जब वीडियो डालता हूं तो उस वीडियो को ज़रूर देखा कीजिए, उस क्योंकि आपके जो सवालों के उत्तर है वह उत्तर आपको ऑलरेडी मेरे वीडियो में मिल जाएंगे, तो उससे मेरा भी समय बच जाएगा आपके प्रश्नों के उत्तर देने का जो भी मेरा समय है, और आपको भी आपके प्रश्न का जो समाधान है वो उस वीडियो में ही मिल जाएगा, तो मुझे सवाल नहीं करना पड़ेगा। तो बस ये छोटी सी रिक्वेस्ट है। और अब दोस्तों आ, मतलब कल दस मार्च दो हज़ार बाईस को भी I V R call आए और जैसा कि मैंने कहा था कि जिन लोगों ने भी I V R call पहले दिन जिनको आए, और रूल नियम यह है कि एक पर्टिकुलर नंबर पे एक बार कॉल आएगा और किसी भी कारणवश अगर वो कॉल अगर रिसीव नहीं कर पाते तो उनको फिर और तीस मिनट में ट्राई किया जाएगा, फिर अगर रिसीव नहीं करते तो फिर और तीस मिनट में ट्राई किया जाएगा। अर्थात तीस तीस मिनट के अंतराल में एक पर्टिकुलर शॉर्टलिस्टेड मोबाइल नंबर को तीन बार कॉल किया जाने वाला है करके मैंने बताया था। और उसके बाद में भी अगर कोई कॉल रिसीव नहीं करता तो वो नंबर बाहर हो जाएगा, ऐसा टी एंड सी बोलती है। परंतु मैंने कल आपको बताया हुआ था कि ऐसा ज़रूरी नहीं है, आप अपने तरफ से आप तो मेल करके देख सकते हो, या फिर सबसे बेस्ट उपाय वो है कि हो सकता है कि आपको शायद वो खुद होके कॉल करे। और मैंने साथ में अपना स्वयं का एग्जाम्पल भी दिया था कि मुझे भी नौ मार्च दो हज़ार बाईस को मेरे एक दूसरे नंबर पे कॉल आ चुका था, तीन बार भी कॉल आए थे जैसा कि टी एंड सी कहती है, परंतु मैं भी कॉल रिसीव नहीं कर पाया था। और मुझे मतलब होप तो थी कि दस मार्च को कॉल आ जाएगा करके, क्योंकि पिछले साल जैसा हुआ है उसके आधार पर टर्म्स एंड कंडीशंस की अगर हम बात माने तो तो ऑब्वियसली कॉल नहीं आना चाहिए, पर मुझे पता था कि वो कॉल करते हैं। और कल दस मार्च को फिर से एक बार उसी नंबर पर दोपहर में फिर कॉल किया गया और अगेन मैंने उस नंबर पर दस मार्च की को भी दो बार हमने कॉल रिसीव नहीं किए और फिर तीसरी बार जब कॉल आया तब हमने कॉल रिसीव करके रजिस्ट्रेशन पूरा किए। तो कहने का मतलब यही है कि अगर आपसे कॉल मिस हुआ है, आपने को अगर मान लो तीन बार कॉल आ गया और तीनों बार आपने नहीं उठाया है तो भी आपको कॉल आ सकता है। हाँ, कंडीशन ये है कि I V R call शुरू रहनी चाहिए, I V R call ही ख़त्म हो जाएंगे बंद हो जाएंगे, उसके बाद आप फिर इंतज़ार करेंगे तो कोई मतलब नहीं है। और मैं एक सलाह और दूंगा, वो ये कि अगर आपको I V R call आ जाता है और आप तीनों बार अगर मिस करते हो तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट और रहेगी कि आप उनको मेल ज़रूर कर लीजिएगा, जो K B C Marathi at the rate set India dot com है, K B C M A R A T H I at the rate set India dot com, इस I D पर आपको मेल करना है। आपका रजिस्टर्ड नंबर, आपको जब जिस नंबर से कॉल आया है उसका स्क्रीनशॉट, कितने बजे कॉल आया, क्या आया, आपकी पूरी जानकारी, ये सब जानकारी जो है आप सीधे सीधे उनको मेल में लिखकर भेज सकते हो कि मुझे इस इस नंबर से कॉल आया और ये ये कारण से मैं रिसीव नहीं कर पाया। तो वो एक तरीका है। कुछ लोगों के फिर कुछ सवाल भी है और वो सवाल ये है कि सर हमको कॉल तो आया पर बीच में ही डिस्कनेक्ट हुआ, अब हमको कॉल आ सकता है क्या? तो दोस्तों उस प्रश्न का उत्तर मैं वैसे कल के वीडियो में भी दे चुका हूँ, इस वीडियो में भी दूंगा। और एक प्रश्न है जो मुझे इस वीडियो में लेने लायक लग रहा है कि सर हमने उत्तर दिए, किसी का एक उत्तर सही हुआ, किसी के दो उत्तर सही हुए, किसी के दोनों उत्तर सही हुए, पर जो नियर टू करेक्ट आंसर वाला है वो उत्तर गलत हुआ। तो वो पूछ रहे हैं कि सर हमारा नंबर लगेगा क्या, आगे कोई चांस है क्या कॉल आने का या ऑडिशन के लिए सिलेक्ट होने का अगले राउंड के लिए? तो इस प्रश्न को भी मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। परंतु उसके पहले कल दस मार्च दो हज़ार बाईस को जो सवाल पूछे गए हैं I V R call पर, तीन सवाल जो पूछे गए हैं, उन प्रश्नों को, उसके ऑप्शंस को और उसके उत्तरों को भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। वैसे आप तो कहेंगे कि सर अगर दस मार्च के उत्तर है तो अगर आप दस तारीख को ही दे देते तो बड़ा अच्छा होता। आपकी वीडियो देखने के बाद अगर हमको उत्तर मान दीजिए किसी के जिनका भी गलत हुआ है तो वो ज़रूर ये बात कहेंगे मन के मन में कि सर अगर पहले वीडियो आ जाती तो शायद हमारा उत्तर सही हो जाता, जिनका भी गलत हुआ है वो शायद बोल सकते हैं। पर दोस्तों जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, मेरा उद्देश्य चीटिंग करवाना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आप मेरी वीडियो को देखकर आप वहाँ पे लगा तो लेंगे। हाँ, रजिस्ट्रेशन करना ठीक है, रजिस्ट्रेशन के लिए उत्तर आप बिंदास मेरी वीडियो देखिए और लगाइए, मैं तो खुद कहता हूँ गलत मत कीजिए। परंतु इस स्टेज पर मैं नहीं चाहता कि मैं किसी भी तरीके से गलत काम करूँ और आपको एक रेडीमेड आंसर दे दूँ। हालांकि ये इंटरनली देना अलग बात है और एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पे ये करना गलत बात है, ऐसा मुझे लगता है। तो आप इंटरनली एक दूसरे को बताओ, वो that's a different thing, आप वो कंसिडर है खैर व्हाट्सएप के माध्यम से या ऐसा कुछ ठीक है, पर पब्लिक क्योंकि ये यूट्यूब चैनल है, इतने लोग वीडियो देखते हैं, तो मैं नहीं चाहता कि मैं किसी भी तरीके से इस स्टेज पर आप लोगों को के साथ गलत करूं या खुद के साथ भी गलत करूं या ऐसा कुछ भी टर्म्स एंड कंडीशंस जो है उनके हिसाब से ना चलूं। मैं ये नहीं चाहता, मैं आपके साथ चीटिंग नहीं करवाना चाहता, आपको गलत तरीके से, मतलब मैं पहले के पहले ही उत्तर दे दूंगा, आप उत्तर मेरे देखकर लॉग भी कर लेंगे, ठीक है, परंतु अगर शॉर्टलिस्ट होते हैं तो उसका फ़ायदा क्या है? उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो करके मैं चाहता हूँ कि इस स्टेज पर आप अपने ज्ञान के बलबूते पर खेलें तो वो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि तीन ही सवाल देने हैं तो वो तीन सवालों के, हाँ, परंतु जनरल नॉलेज बढ़ाने के उद्देश्य से, क्योंकि अभी वो तीन प्रश्न जो है वो एक्सपायर हो चुके हैं, क्योंकि अगर ग्यारह मार्च को कॉल आता है तो ग्यारह मार्च को, और मुझे लग रहा है कि ग्यारह मार्च को भी कॉल आएंगे, ये भी मैं बता रहा हूँ। क्यों? क्योंकि दस मार्च और ग्यारह मार्च ऑफिशियली शेड्यूल्ड डेट थी I V R call की। वो बात अलग है कि दस मार्च की जगह कॉल ग्यारह नौ मार्च को ही, मतलब एक दिन पहले ही चालू हो गए, पर इसका मतलब मुझे नहीं लगता कि दो दिन का शेड्यूल है तो नौ और दस को ख़त्म हो गया और ग्यारह को नहीं आएंगे। मुझे लगता है ग्यारह को आएंगे। हाँ, उसके बाद अब आएंगे कि नहीं बारह तारीख को वो मुझे पता नहीं। और ये जो ग्यारह को आएंगे मैं जो कह रहा हूँ तो वो भी मेरी खुद मेरी खुद की गेसिंग है, मैं कंफर्म नहीं हूँ, पर मेरा अंदाज़ा ऐसा है कि शायद ग्यारह मार्च को भी वो कॉल करेंगे, ऐसा मुझे लग रहा है। तो दोस्तों अब क्योंकि ग्यारह मार्च को अगर सवाल आते हैं तो जैसा कि टी एन सी कहती है या जिस तरीके से एक अब तक का कोण होणार करोडपती का रिकॉर्ड रहा है, हर दिन नए तीन प्रश्नों का सेट आता है। तो नौ मार्च का सेट हमने कल की चालीस मिनट की वीडियो में बता दिए थे कि कौन से कौन से तीन प्रश्न थे और उसके उत्तर भी बता दिए थे। अब इस वीडियो में दस मार्च को पूछे गए जो उत्तर प्रश्न है और उनके उत्तर है वह मैं आपको दे रहा हूँ। हो सकता है आप लोग ऑलरेडी जानते हो, अगर नहीं जानते हो तो अब मैं ये उत्तर दे रहा हूँ, जिनको नहीं पता उनको उत्तर मिल जाएंगे। तो दोस्तों पहला प्रश्न जो पूछा गया था वह प्रश्न था, British East India company company ने आपली पहिली व्यापारी वसाहत भारतात कुठे स्थापन केली। ये प्रश्न मराठी में पूछा गया है दोस्तों, क्योंकि मराठी लैंग्वेज जिन्होंने भी सिलेक्ट किया है, मैंने स्वयं भी मराठी ही सिलेक्ट किया था और मैंने खुद उत्तर नहीं दिया हूँ, क्योंकि मैंने मेरे ही घर अन्य घर के अन्य सदस्य का नंबर जो है उससे रजिस्ट्रेशन किया था, या ये कह सकते कि उनका नंबर शॉर्टलिस्ट हुआ है। तो मराठी में ये प्रश्न है, मैं इसका हिंदी ट्रांसलेट भी कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि काफ़ी सारे दर्शक आ, मतलब मराठी नहीं जानते, अंग्रेजी ज़रूर जानते हैं, पर मैं अंग्रेजी में नहीं बता रहा, तो मैं हिंदी में ट्रांसलेट करके ज़रूर बताऊंगा क्योंकि हमारे चैनल की प्राइमरी लैंग्वेज हिंदी है। आणि हो, मी मराठीच आहे, मी हिंदी नाही, मी मराठीच आहे, परंतु चॅनलवर हिंदी भाषिकसुद्धा असल्यामुळे मी हिंदीत म्हणजे माझ्या वीडियो बनवतो। तो ये सवाल हिंदी में है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा उनकी पहली जो व्यापारी वसाहत है, बिजनेस की जो वसाहत है, वो भारत में उन्होंने किस शहर में स्थापित करी? कोलकाता, सूरत, कालीकत या मद्रास। और ये चार ऑप्शन थे और इनमें से दोस्तों जो सही उत्तर था वो था ऑप्शन टू सूरत। जी हाँ दोस्तों, सूरत जो कि गुजरात में स्थित है और उसी गुजरात के सूरत शहर में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी जो पहली व्यापारी वसाहत है वो स्थापित की हुई थी, वहीं से व्यापार शुरू किया था। ये वैकल्पिक प्रश्न था। कल के वीडियो में मैंने और एक बात बताया था कि आपको अपना उत्तर का ऑप्शन जो भी है वो जब देते हो, वो जब सिलेक्ट करते हो, उसके बाद स्टार या फिर हैश भी दबाना है उत्तर को सबमिट करने के लिए करके, परंतु क्योंकि ये टर्म्स एंड कंडीशंस में लिखा है, परंतु जो ऑडियो मैंने आज देखा हूँ या जो जानकारी मुझे पता चली है तो एक्चुअली पहला और दूसरा प्रश्न जो है जिसमें चार ऑप्शन है उसमें आपको स्टार दबाने की शायद ज़रूरत नहीं है, वो क्योंकि बता दी ही नहीं। हाँ, आंसर को जो तीसरा प्रश्न है उसको लॉक करने के लिए आपको स्टार या फिर हैश दबाना होता है। तो उस बात का भी ध्यान जरूर रखिएगा। दूसरा जो प्रश्न है दोस्तों, दूसरा प्रश्न, वैसे इसके ऑप्शंस में जाने की जरूरत नहीं है, पहले प्रश्न के हम उत्तर दे चुके हैं। दूसरा जो प्रश्न पूछा गया था, यहाँ उत्तर भी बता रहा हूँ। दूसरा प्रश्न था, पुढीलपैकी कोणत्या चित्रपटात रणबीर कपूर ह्याने एकही संवाद म्हटलेला नाही। हिंदी में यह सवाल होगा कि निम्न में से किस फिल्म में या किस चित्रपट मूवी में रणबीर कपूर ने एक भी संवाद यानी कि डायलॉग नहीं बोला है या नहीं कहा है। ऑप्शंस है सावरिया, रॉकस्टार, बर्फी और राजनीति। इसके पहले का जो प्रश्न था, पहला प्रश्न, उसका उत्तर सूरत था जो दूसरे ऑप्शन पर था, करके दो नंबर दबाना था वहां पे। और ये जो दूसरा प्रश्न है और जो चार ऑप्शन है सावरिया, रॉकस्टार, बर्फी और राजनीति, इनमें से सही उत्तर जो है दोस्तों वह है बर्फी। खूबसूरत मूवी है, आपने देखे भी होंगे, अगर आपने नहीं देखे होंगे तो आप देख सकते हो, इंटरनेट वगैरह पर आपको ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर भी मिल जाएगी। तो बर्फी मूवी ऐसी है जिसमें रणबीर कपूर ने जो है एक भी डायलॉग नहीं कहा है, उन्होंने एकदम मतलब गूंगे की भूमिका निभाई है बोलेंगे तो चलेगा। तो बर्फी मूवी सही है, अर्थात तीन नंबर सही है दोस्तों। और तीसरा प्रश्न, जैसा कि आपको पता ही होगा कि दो प्रश्नों में विकल्प रहते हैं, और अगर आप प्रश्न का उत्तर मान लो, जब प्रश्न पूछा जाता है और चार ऑप्शन पूछे जाते हैं, उसके बाद आपको चार सेकंड के अंदर उत्तर देना है। अगर आप चार सेकंड के अंदर उत्तर नहीं देते हो तो वही प्रश्न चार सेकंड बाद फिर से रिपीट होता है कि सॉरी आपने, मतलब मराठी में बोलता है क्षमस्व तुमच्याकडून कोणताही उत्तर मिळालेला नाही, पुन्हा प्रयत्न करा, ऐसा कुछ, यानी कि सॉरी आपने कोई रिप्लाई नहीं दिया तो फिर से ट्राई कीजिए, और फिर से सवाल रिपीट होता है और उसके बाद में अगेन चार सेकंड के अंदर आपको उत्तर देना है। तो दोस्तों आपको मतलब आप आराम से इत्मीनान से मतलब अच्छे से सवाल सुनिए और उसके बाद चार सेकंड के अंदर उत्तर दीजिएगा। अगर आप बाय मिस्टेक उत्तर अगर नहीं दे पाते हो किसी कारणवश तो प्रश्न रिपीट होता है। अब आपको दूसरी बार भी प्रश्न रिपीट हो गया और उसके बाद भी आप अगर उत्तर नहीं देते हो तो फिर आपका कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आपको बस ध्यान रखना है कि पहली बार में चार सेकंड के अंदर उत्तर दे दे, और अगर कभी किसी कारणवश आप अगर उत्तर नहीं दे पाते हो तो दूसरी बार में अच्छे से सुनकर जरूर उत्तर दे और चार सेकंड के अंदर दे दे। पर दोस्तों इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपको चार सेकंड के अंदर उत्तर देना है और मान लो जैसे कि ये प्रश्न है पहला, ये अभी दूसरा ही प्रश्न है, तो आपने बर्फी सुन लिए, आप सही है कि बर्फी उत्तर सही है, पक्का पता है, श्योर है, तो चौथा ऑप्शन राजनीति सुनने के पहले ही आंसर दे दिए, इत, इतनी ज़रूरत नहीं है। हालांकि उससे होता कुछ नहीं है, आपका अगर उत्तर सही है, मैं मतलब एग्जांपल ये है कि पहला प्रश्न पूछा गया, आपको उत्तर अगर कंफर्म है तो आपने पहला ऑप्शन सुन लिए, दूसरा ऑप्शन सूरत सुन लिए, तीसरा ऑप्शन आपने सुने ही नहीं क्योंकि आपको कंफर्म है कि सूरत ही उत्तर है, आप दो नंबर दबा रहे हो, उससे होता कुछ नहीं है। पर मेरी तरफ से रिक्वेस्ट ज़रूर रहेगी कि चारों के चारों ऑप्शन आप सुन लो, उसके बाद उत्तर दो, इतनी हड़बड़ी करने की ज़रूरत नहीं है, इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा। अब दो प्रश्न हो गए। तीसरा प्रश्न जो है जो है वो संख्यात्मक प्रश्न है। आप जानते हो संख्यात्मक प्रश्न का मतलब ही वहाँ पे ये है कि उस प्रश्न के उत्तर के तौर पर आपको कोई विकल्प नहीं दिया जाएगा, कोई ऑप्शन नहीं दिया जाएगा, आपको सिर्फ सवाल पूछा जाएगा और आपको उस सवाल के बाद उस सवाल से संबंधित एक उस सवाल का उत्तर एक संख्या होगी और वह संख्या आपके डायलिंग पैड पर आपको डायल कर मतलब एंटर करके स्टार दबानी है अपने उस संख्या को यानी उस उत्तर को सबमिट करने के लिए। तो और वो उत्तर जो है अगर आपको एग्जैक्ट जो उस प्रश्न का उत्तर है वही उत्तर आप देते हो तो बहुत बढ़िया है, आपको हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क उस प्रश्न के लिए। और अगर मान लो आपका उत्तर मैच नहीं करता तो फिर उस एग्जैक्ट आंसर के सबसे करीब हो, इस बात का ध्यान रखना होता है। अब यहाँ पे प्रश्न है नाइनटीन एटी थ्री, अर्थात मराठी में पहले पढ़ लेता हूँ। एकोणवीसशे त्र्याऐंशीच्या क्रिकेट वर्ल्ड कपमध्ये झिम्बाब्वे विरुद्ध कपिल देव यांनी किती धावा काढून जागतिक विक्रम केला। हिंदी में यह सवाल है कि उन्नीस सौ तिरासी के क्रिकेट वर्ल्ड कप में जिम्बाब्वे के खिलाफ कपिल देव इन्होंने कितने रन्स बनाकर जागतिक रिकॉर्ड यानी कि वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। तो दोस्तों आपने ऑब्वियसली अब जो उन्नीस सौ पचहत्तर का सॉरी उन्नीस सौ तिरासी का वर्ल्ड कप जिन्होंने देखा है उनको उन्होंने ये मैच शायद देखे भी हो, और अगर नहीं देखे हो तो उसके हाईलाइट वगैरह देखे हो। मैंने हाईलाइट वगैरह तो नहीं देखा हूँ, परंतु मुझे इतना ज़रूर पता है कि वो जिम्बाब्वे के खिलाफ उन्होंने कितने रन बनाए हैं। वैसे आपको मेरे स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा, उन्होंने एक सौ पचहत्तर रन की इनिंग खेली थी और वो एक सौ पचहत्तर रन की इनिंग मेरे ख्याल से उस वक्त की बेस्ट इनिंग थी क्रिकेट में। तो यही इस प्रश्न का उत्तर था, एक सौ पचहत्तर, पौने दो सौ रन उन्होंने बनाए थे। और उसके बाद में तो फिर आ, मतलब फाइनल वगैरह में जब पहुंचे तो फाइनल में तो टोटल टीम का ही स्कोर एक सौ तिरासी था ज़्यादा तक। तो ये एक मैंने एक्स्ट्रा बोनस टिप दे दी दे दिया हूँ, आप देख सकते हो। वेस्ट इंडीज़ जो कि उन्नीस सौ पचहत्तर और उन्नीस सौ उनासी दो बार का पहले ही दो सीजन्स का वर्ल्ड चैम्पियन था क्रिकेट में, तो उस उसी देश के खिलाफ फाइनल मैच में उन्नीस सौ तिरासी के मतलब इसी वर्ल्ड कप में जो है टोटल उनका स्कोर जो था पूरी की पूरी टीम का वो था सिर्फ एक सौ तिरासी रन, फाइनल मैच की मैं बात कर रहा हूँ। और उसके बावजूद भारत ने वेस्ट इंडीज़ को हराकर आ, क्या बोल सकते हैं वर्ल्ड कप जीतने वाला वो तीसरे सीजन में मतलब वर्ल्ड कप जीत गया था भारत, और वर्ल्ड कप जीतने वाला दूसरा देश बना हुआ था। जी हाँ दोस्तों, तीसरा वर्ल्ड कप जीता, पर पहला और दूसरा वर्ल्ड कप एक ही देश ने जीता था, तो वर्ल्ड क्रिकेट वर्ल्ड कप जीतने वाला दूसरा देश भारत बना था और ये तीन नंबर का वर्ल्ड कप था, तो मतलब कि उन्नीस सौ तिरासी वाला जो वर्ल्ड कप है। पर उसी वर्ल्ड कप की अगर हम बात करें तो फाइनल मैच के पहले जिम्बाब्वे में के खिलाफ भारत मतलब कपिल देव जी ने एक सौ पचहत्तर रन बनाए हुए थे। तो एक सौ पचहत्तर की इनिंग उनकी बेस्ट इनिंग थी और उससे वर्ल्ड रिकॉर्ड भी हुआ था। तो एक सौ पचहत्तर आपको एंटर करना था और उसके बाद स्टार या फिर हैश भी दबाना था। तो इस ऐसी बातें जो है उसको ध्यान रखना है और ये उत्तर सही है दस मार्च दो हज़ार बाईस को पूछे गए प्रश्नों के। अब दोस्तों मैंने जैसा कि कहा शुरुआत में कि जो मुझे सवाल आ रहे हैं कि सर हमने कॉल उठाए, कॉल जिन्होंने उठाए ही नहीं उनका क्या हो रहा है मैंने तो बता दिया। हमने कॉल उठाए, किसी ने एज, किसी का एज के बाद में कॉल डिस्कनेक्ट हुआ, किसी का एक प्रश्न के बाद में कॉल डिस्कनेक्ट हुआ, किसी का लैंग्वेज सिलेक्ट करने के बाद में कॉल डिस्कनेक्ट हुआ। कहने का मतलब ये है कि उनको उनका कॉल पूरी तरीके से सफल हुआ ही नहीं, उनका क्या होगा? उनको पूछ रहे हैं कि सर हमको फिर से कॉल आएगा क्या? तो दोस्तों मैं क्लियरली बता दूं, टर्म्स एंड कंडीशंस की अगर हम बात माने, जो मैंने कल की वीडियो में पूरा डिटेल बता चुका हूँ, उसकी अगर मैं आधार पर बात करूँ तो उनको कॉल आने की संभावना नहीं है। परंतु मेरी तरफ से एक रिक्वेस्ट ज़रूर रहेगी, क्योंकि पिछले साल ऐसा हुआ था और कुछ लोगों को कॉल आया भी था। तो मैं आपको अगर ये कहूँ कि आपको कॉल आएगा और अगर आपको कॉल नहीं आता तो वो कहीं ना कहीं मेरी तरफ से आपको झूठी उम्मीद दी हुई रहेगी, जो मैं नहीं करना चाहता। और अगर मान लो मैं कहता हूँ कि कॉल नहीं आने वाला है, आप उम्मीद छोड़ दो और क्या पता कल वो कॉल आ जाए, तो ऐसे में भी मैं आपको आ, मतलब डीमोटिवेट करूँ वह भी सही नहीं है। और करके मेरी तरफ से एक छोटा सा इसका एक शॉर्ट रास्ता मैं बता सकता हूँ, उसके बाद कॉल आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो ठीक है। टर्म्स एंड कंडीशंस की अगर बात माने तो गलती हमसे हुई है या टेक्निकली जो भी किसी भी कारणवश गलती हुई है, उन्होंने साफ बोला है कारण कोई भी हो कॉल नहीं आएगा। तो ऐसे कंडीशंस में अब हम क्या करें? तो आप एक काम ज़रूर कर सकते हैं, आप सबसे बेस्ट वही तरीका अपनाइए। मेल आईडी पर उनका जो मेल आईडी है K B C Marathi at the rate city India dot com, उस ईमेल आईडी पर आप सीधा मेल भेजिए। अगेन वही काम कीजिए, आप स्क्रीनशॉट और सब कुछ भेज दीजिए और बताइए जो भी समस्या है आपकी कि कॉल डिस्कनेक्ट हुआ है या जो भी हुआ है, तो उससे काम हो सकता है, क्या पता आपको कॉल आ जाए। नेक्स्ट और एक जो सवाल मैं ले रहा हूँ वो ये कि सर ये हमने आज के प्रश्न, आज के मतलब हमारे I V R call में किसी कोई बोलता है मेरे एक उत्तर सही दिया, कोई बोलता है मेरे दो उत्तर सही हुए, कोई बोलता है तीन के तीन उत्तर सही हुए, सर हमको कॉल आएंगे क्या? तो दोस्तों इसका उत्तर मैं नहीं दे सकता। जी हाँ दोस्तों, खुद मैंने भी जैसा अभी कहा कि मैंने भी अभी आज देरी से सही पर आज मतलब कल दस मार्च को रजिस्ट्रेशन किया हूँ और मेरा सही भी हुआ है। Registration means I V R call पर उत्तर दिया हूँ और मेरे तीनों के तीनों सही है।
और वो पता थे करके सही है, परंतु ऐसा है कि मैं मुझे ये भी नहीं पता, मैं आपको कोई मतलब कि मैं आप हमेशा कहता हूँ कि KBC या कोण होणार करोडपती का मैं ऑफिशियल पर्सन बिल्कुल भी नहीं हूँ। मैं आप लोगों को सिर्फ रास्ता दिखाने के लिए ये चैनल है, कोई भी गलत तरीके का प्रॉमिस हमारा चैनल बिल्कुल नहीं करता और ना तो मैं करता हूँ। तो दोस्तों ऐसे कंडीशंस में मैं कोई वो बिल्कुल मेरे को कोई अधिकार ये नहीं बोलने का नहीं है कि जी हाँ आप शॉर्ट लिस्ट होंगे अगले दौर के लिए, या ये कहने का भी अधिकार नहीं है कि जी नहीं आप शॉर्टलिस्ट नहीं हो सकते। ये क्योंकि मुझे ये भी नहीं पता कि मेरे को खुद को कॉल आएगा कि नहीं आएगा, तो मैं नहीं बता सकता दोस्तों कि आपको कॉल आएगा या नहीं आएगा। हाँ, पर क्राइटेरिया क्या है ये ज़रूर मैं बता सकता हूँ। वो भी जो मुझे, मैं हमेशा कहता हूँ कि आप मेरी बात को भी मत मानो, आप बिल्कुल आप हमारी वीडियो ज़रूर देखिए, आपके जो भी समस्या है उन समस्याओं का समाधान यहाँ से जानिए, पर विश्वास विश्वास आप मुझ पर कर सकते हो, इसलिए कर सकते हो क्योंकि मैं टर्म्स एंड कंडीशंस के आधार पर ही बात करता हूँ। परंतु फिर भी मैं कहता हूँ कि आप मेरी वीडियो से ज़्यादा भरोसा टर्म्स एंड कंडीशंस पर रखो। हालांकि टर्म्स एंड कंडीशंस भी गलत हुई है, खुद दस तारीख से चालू होने का वाले कॉल जो है वो नौ तारीख से चालू हुई है, पर फिर भी मैं मतलब अपनी बाजू सेफ रखता हूँ कभी भी। और करके मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं बाकी अन्य यूट्यूबर्स की तरह काम मेरा मेरे चैनल का बिल्कुल है ही नहीं, और मैं अपने दर्शकों को कोई भी झूठी बात नहीं बताऊँगा। इस बारे में आप भी बिल्कुल आश्वस्त रहिए बिल्कुल। तो पहली बात तो ये है कि यहाँ पे कितने प्रश्नों के उत्तर देने पर आपको कॉल आएगा और या तीनों के तीनों उत्तर देने पर भी कॉल आएगा कि नहीं आएगा, ये फिक्स्ड नहीं है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पे पिछले साल भी ऐसा हुआ है, इस साल भी हंड्रेड परसेंट इस बात की संभावना है कि किसी का एक ही उत्तर सही हुआ है फिर भी उसको कॉल आ सकता है, किसी के तीनों के तीनों उत्तर सही हुए हैं फिर भी उसको कॉल नहीं आएगा, ऐसा भी होने वाला है। तो करके इसका कोई क्राइटेरिया नहीं है। हाँ, रिजर्वेशन क्राइटेरिया जो उनका प्री डिसाइडेड जो क्राइटेरिया है उसके आधार पर उस पर्टिकुलर रीजन में कितने लोगों को कॉल की गई, उनमें से कितने लोगों ने कॉल रिसीव की, फिर उतने लोगों में से कितनों के आंसर सही है और फिर कितने प्रश्नों के सही है, उस पर डिपेंड करता है कि आपको कॉल आएगी कि नहीं आएगी। और ये रीजन वाइज है, एज वाइज है, उसमें भी जेंडर वाइज है, और बाकायदा प्रोफेशन से लेकर आपने जो भी जानकारी रजिस्टर करते वक्त भरे हो उन सबका विचार करने के बाद आपका नंबर रैंडम तरीके से शॉर्टलिस्ट किया गया है। तो अभी भी उत्तर जो भी देंगे तो उनमें से रैंडम तरीके से ही नंबर जो है वो शॉर्टलिस्ट होंगे। तो और जब कंप्यूटर रैंडम तरीके से नंबरों को शॉर्टलिस्ट करेगा तो उनमें से सीधी सी बात है जिसने तीन के तीन उत्तर दिया उसका भी चयन होगा और जिनमें से एक ही उत्तर दिया उसका भी चयन होगा। और इस चक्कर में यह भी हो सकता है कि एक का उत्तर देने वाले का चयन हो जाए और तीन के तीन उत्तर देने वाले का चयन ना हो। तो ये बात को आपको समझना पड़ेगा। और एक सवाल मैं बता देता हूँ वो भी चीज़ कि सर हमारे दो उत्तर जो है ऑप्शनल वाले वो सही हुई है, पर ये जो नियर टू करेक्ट आंसर वाला है वो गलत हुआ, अब क्या होगा? तो दोस्तों मैंने इस बारे में कल के ही वीडियो में क्लियरली बताया था कि नियर टू करेक्ट वाला क्वेश्चन जो है वो सिर्फ उसी कंडीशंस में उस प्रश्न का विचार किया जाता किया जाता है जब अगर मान लो एक ही जगह के लिए एक से ज़्यादा अगर नंबर शॉर्टलिस्ट होते हैं, तब फिर उनके बीच में जो टाई होगी उस टाई को ब्रेक करने के लिए उस तीसरे प्रश्न का उत्तर किसने ज़्यादा एक्यूरेट दिया वो देखा जाता है। और उसमें भी मान लो सही एग्जैक्ट आंसर वाले अगर ज़्यादा हो, तीसरे भी प्रश्न का उत्तर जो एग्जैक्ट सही है वही उत्तर देने वाले ज़्यादा मिल गए, तो वहाँ पे फिर जो टीम है KBC की या कंप्यूटर है वो फिर अपने विवेक के आधार पर एक को चयन करे चयनित करेगा। तो दोस्तों ये है आज के लिए कुल इतना, मेरे ख्याल से काफ़ी है आज की वीडियो में। बहुत ज़्यादा ऑलरेडी फिर भी मैं तीन प्रश्नों पर सविस्तर पूरी की पूरी चर्चा करके विस्तार से बात करने के बाद आपके जो भी मेन मेन तीन सवाल तीन चार सवाल थे उसको मैंने कवर किया हो करके वीडियो थोड़ी ये भी बड़ी हुई है। तो I hope आपके जो भी सवाल है वो आपको मतलब उसके समाधान इस वीडियो में मिल गए होंगे, इस इन प्रश्नों के उत्तर भी मिल गए होंगे। ग्यारह तारीख को अगर कॉल आते हैं और अगर मुझे सवाल पता चलते हैं तो फिर ग्यारह तारीख के जो उत्तर है वह भी मैं आपको के लिए इस चैनल पर डालने का प्रयास करूंगा। और इस आज के जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ इसकी जो ऑडियो क्लिप है, I V R clip, वो भी मैं आपको इस वीडियो में एम करके इस वीडियो में आगे जोड़ रहा हूँ।
नमस्कार, स्वागत करत आहे. ही आहे कोण होणार करोडपती या कार्यक्रमाची नाव नोंदणी प्रक्रिया. हा संवाद मराठीत सुरू ठेवण्यासाठी एक दाबा. कोण होणार करोडपती या कार्यक्रमासाठी ह्या मोबाईल क्रमांकावरून नोंदणी केली आहे. ह्या कार्यक्रमात सहभागी झालेल्या व्यक्तीशी मला बोलायचं आहे. कोण होणार करोडपती ह्या कार्यक्रमासाठी नोंदणी केली असेल तर एक दाबा. तुम्ही जर कोण आता नोंदणी पूर्ण करण्यासाठी पुढील प्रश्नांची उत्तरे द्या. तेवीस फेब्रुवारी दोन हजार बावीस रोजीचं पूर्ण वय अंकात नोंदवा. बीप आवाजानंतर कीपॅडवर तुमचं वय अंकात टाईप करा. तुमचं लिंग सांगा. पुरुष असाल तर एक दाबा, स्त्री असाल तर दोन दाबा. इतर ह्या पूर्वीच्या कोणत्याही पर्वात कोण होणार करोडपती ह्या कार्यक्रमात सहभागी होऊन तुम्ही फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट ह्या पायरीपर्यंत पोहोचला आहात का? कोण होणार करोडपती या कार्यक्रमाच्या हिंदी किंवा प्रादेशिक आवृत्तीतील एखाद्या पर्वात हॉट सीट पर्यंत पोहोचला आहात का? हो असेल तर एक दाबा, नाही असेल तर दोन दाबा.
आता तुम्हाला सामान्य ज्ञानावर आधारित तीन प्रश्नांची उत्तरे द्यावी लागतील. तुमच्यासाठी पहिला प्रश्न आहे, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनीने आपली पहिली व्यापारी वसाहत भारतात कुठे स्थापन केली? तुमचं उत्तर जर कोलकाता असेल तर एक दाबा. तुमचं उत्तर जर सुरत असेल तर दोन दाबा. तुमचं उत्तर जर कालिकत असेल तर तीन दाबा. तुमचं उत्तर जर मद्रास असेल तर चार दाबा. क्षमस्व, आम्हाला तुमचा प्रतिसाद मिळाला नाही. ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनीने आपली पहिली व्यापारी वसाहत भारतात कुठे स्थापन केली? तुमचं उत्तर जर कोलकाता असेल तर एक दाबा. तुमचं उत्तर जर सुरत असेल तर दोन दाबा. तुमच्यासाठी दुसरा प्रश्न आहे, पुढीलपैकी कोणत्या चित्रपटात रणबीर कपूर ह्याने एकही संवाद म्हटलेला नाही? तुमचं उत्तर जर सांवरिया असेल तर एक दाबा. तुमचं उत्तर जर रॉकस्टार असेल तर दोन दाबा. तुमचं उत्तर जर बर्फी असेल तर तीन दाबा. तुमचं उत्तर जर राजनीती असेल तर चार दाबा. हा तुमच्यासाठीचा शेवटचा प्रश्न आहे. तुमच्या प्रश्नाचं उत्तर संख्यात्मक असेल. ती संख्या तुम्ही फोनमध्ये टाईप केल्यानंतर तुम्हाला तुमचे उत्तर नक्की करण्यासाठी स्टार किंवा हॅश टाईप करायचा आहे. एकोणीसशे त्र्याऐंशीच्या क्रिकेट वर्ल्ड कपमध्ये झिम्बाब्वे विरुद्ध कपिल देव यांनी किती धावा काढून जागतिक विक्रम केला? क्षमस्व, आम्हाला तुमचा प्रतिसाद मिळाला नाही. एकोणीसशे त्र्याऐंशीच्या क्रिकेट वर्ल्ड कपमध्ये झिम्बाब्वे विरुद्ध कपिल देव यांनी किती धावा काढून जागतिक विक्रम केला? धन्यवाद. तुमची पुढच्या फेरीसाठी निवड झाल्यास तुमच्याशी दहा दिवसात संपर्क साधला जाईल.
तो आप वो बिल्कुल वीडियो को मतलब ऑडियो को सुनिए। ऑडियो को सुनने के बाद अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपको लगता है कि यह वीडियो और भी दोस्तों के काम आ सकती है तो इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। सवाल अगर आपके मन में इसके बाद में भी कोई सवाल या सुझाव है तो आप ज़रूर कमेंट में पूछ सकते हो, परंतु मेरी तरफ से फिर से एक बार वही रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को पहले पूरी देख लीजिए, उसके बाद भी अगर आपके मन में सवाल है तो फिर आप कमेंट में कीजिएगा, तो मैं उसका उत्तर ज़रूर दूंगा। और हाँ दोस्तों, आप अगर चैनल पर नए हो तो आपका सपोर्ट मैं ज़रूर चाहूँगा। आप आ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा। और दोस्तों, last but not the least, एक वार्निंग और चेतावनी ज़रूर मैं देना चाहूँगा। कोई भी मेंबर, कोई भी आदमी, कोई भी मैसेज, व्हाट्सअप मैसेज, कुछ भी अगर आपको आता है जिसमें कोण होणार करोडपती या Kaun Banega Crorepati की तरफ से होने का अगर दावा किया जाता है और अगर वह आपसे पैसे की डिमांड करते हैं तो बिल्कुल वो लोग फर्जी है, उनकी बातों पर विश्वास मत कीजिएगा, क्योंकि Kaun Banega Crorepati, कोण होणार करोडपती या ऐसे किसी भी शो में रजिस्टर करने के लिए एक रुपये का भी खर्च नहीं आता। ये पूरी निष्पक्ष प्रक्रिया है और हम भी ऐसा कोई भी दावा नहीं करते। तो मैं ये बिल्कुल इस बात के लिए आपको चेतावनी दे रहा हूँ दोस्तों कि ऐसा अगर कुछ आपके साथ हो रहा है या कोई भी अगर ऐसा पूछता है या करता है या मैसेज आता है या कुछ भी लॉटरी वॉटरी ऐसा कुछ भी, तो आप भरोसा बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि वो लोग फर्जी है। ये जो है जो मैं बता रहा हूँ ये ऑफिशियल रास्ता है, ये इकलौता रास्ता है उस हॉट सीट तक पहुँचने का। तो thank you so much दोस्तों, I hope आपको मेरी दी हुई पूरी जानकारी समझ में आ गई है। हम जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।